काफ़ी सारी चीज़ें हुई हैं कल से आज तक। सबसे पहली तो हम बात करेंगे यूएस जॉब डेटा के बारे में। तो पिछले महीने जो जॉब डेटा आया था वो बहुत ज़्यादा खराब था, बहुत बेकार था, उस पर मार्केट ने रिएक्ट भी किया था। और इस बार जो जॉब डेटा आया है वो पिछली बार से बेहतर है, लेकिन जो एस्टिमेट्स थे उससे खराब आया है। और इस कारण मार्केट हो सकता है मंडे को, मार्केट को थोड़ी सी आशंका हो गई थी कि खराब आएगा, तो मैंने कल भी बात की थी इसके बारे में, और इस कारण हो सकता है मंडे मंडे को भी मार्केट थोड़ा सा वीक रहे, लेकिन अभी बीच में संडे भी कोई अच्छी खबर आ जाती है तो भाई बुल मार्केट है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन यूएस का जो जॉब डेटा है वो थोड़ा वीक आने से ये एक फायदा जरूर है कि ये जो Rate Cut आने वाला है इसी महीने में, जो उम्मीदें हैं कि Rate Cut आ सकता है वो जो और ज्यादा स्ट्रांग हो जाती है उम्मीदें, क्योंकि जॉब डेटा वीक आने का मतलब है कि इकोनॉमिक ग्रोथ स्लो होगी, इकोनॉमिक परफॉर्मेंस स्लो होगी, तो उसको थोड़ा सा बूस्ट करने के लिए Rate Cut आ सकता है। सेकंड अपडेट है क्वांट Mutual Funds की तरफ से। क्वांट Mutual Fund हाउस ने फाइनली वन लाख करोड़ कंप्लीट कर लिया है एयूएम, और ये एक बहुत बड़ी बात है कि ऑलमोस्ट 2019 से इन्होंने ऑपरेशंस शुरू किए थे, जब इन्होंने स्कॉट्स Mutual Fund को टेक ओवर किया था और 2019 में स्टार्ट किया और 2024 आधा खत्म हुआ है, नौ महीने, नौवां महीना चल ही रहा है और वन लाख करोड़ कंप्लीट हो चुका है एयूएम। तो ये एक बहुत बड़ी बात है और बहुत जबरदस्त ग्रोथ भी इसको हम कहेंगे। एक चीज मैं और कहूंगा कि अगर यहाँ पे सेबी की रेड वाली बात नहीं आती तो ये तीन चार महीने पहले ही वन लाख करोड़ का जो एयूएम है वो क्रॉस ये लोग कर जाते हैं। तो इन्होंने इन्वेस्टर्स को लेटर लिख के thank कहा और कहा कि बहुत बड़ी बात है ये और ये आभारी है इन्वेस्टर्स के, और बाद में कहा कि हम कॉन्फिडेंट है कि जैसा पास्ट में हमने परफॉर्मेंस दिखाया है वैसा ही फ्यूचर में हम दिखाएंगे। पिछले दो तीन महीने में थोड़ी सी अंडर परफॉर्मेंस जरूर रही है क्वांट के mutual funds के अंदर में ही, लेकिन इस महीने का अगर आप फैक्ट शीट देखते हो तो यहाँ पे बहुत सारा फेरबदल पोर्टफोलियो के अंदर किया है, बहुत बड़ी-बड़ी होल्डिंग्स के अंदर फेरबदल इन्होंने किया है। हो सकता है फ्यूचर में इनकी परफॉर्मेंस लौट। इसके बाद स्मॉल कैप लिक्विडिटी को लेकर हम बात करेंगे। ये मैंने कमेंट्स में पढ़ा था। तो स्मॉल कैप को लिक्विडिटी, स्मॉल कैप की जो लिक्विडिटी है उसको लेकर मुझे नहीं लगता अभी परेशान होने की जरूरत है। प्रेजेंट जो टाइम सिनेरियो है अगर देख रहे हैं तो mutual funds के अंदर में लगातार ग्रोथ हो रही है। पीछे अगर पांच साल की भी बात करते हैं तो बहुत जबरदस्त ग्रोथ हुई है और बहुत जबरदस्त जो ये ग्रोथ हुई है इसका बहुत सारा पैसा small cap mid cap funds के अंदर गया है। तो जो बातें हुई उसके अंदर ये हुआ कि कंपेयर कर रहे थे पास्ट में जो 2008 में हुआ है या 2000 के टाइम में हुआ है, उन सब टाइम में जो क्राइसिस हुई उसके अंदर जो दिक्कत हुई उसकी बात अभी कर रहे हैं। तो देखिए उस टाइम के मुकाबले में और अभी के मुकाबले में जो मार्केट सिनेरियो है उसमें बहुत ज्यादा डिफरेंस आ चुका है। सबसे पहले तो लिक्विडिटी स्मॉल कैप्स के अंदर है बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है उस टाइम में और इस टाइम में। उस समय पे जो रूल्स रेगुलेशन थे वो इतने ज्यादा स्ट्रिक्ट नहीं थे। उस टाइम पे mutual funds का पेनिट्रेशन इतना ज्यादा नहीं था जितना अभी है। उस टाइम पे इन्वेस्ट करना इतना ज्यादा इजी नहीं था जितना अभी है। तो इस कारण से जो पैसा है, जो एलोकेशन है, जो पहले स्मॉल कैप में कम होता था अब ज्यादा होता है। तो इसलिए जो अब देखो शुरू के अगर 250 स्टॉक छोड़ दे तो उसके बाद सारे स्मॉल कैप्स हैं, तो इसलिए दो सौ इक्यावन नंबर, दो सौ बावन नंबर स्टॉक भी स्मॉल कैप ही कहलाता है। और जो Small Cap Funds है उसके अंदर में ऑलमोस्ट काफी सारे Small Cap Funds तो 10%, 15%, इवन 20-20% quant Small Cap Fund के अंदर एक टाइम पे 28% तक लार्ज कैप एक्सपोजर दिख रहा था। तो इसलिए लिक्विडिटी को लेकर मुझे नहीं लगता परेशान होने की जरूरत है अभी Small Cap Funds के अंदर, बिल्कुल परेशान होने की जरूरत। बाद यहाँ पे हम देखें तो बैंक का जो रोना है वो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। स्टिल बैंक ऑफ बड़ौदा के रिपोर्ट के बाद भी स्टिल अभी भी बैंक्स यही रोना यहाँ पे रो रही है, कंप्लेन कर रही है कि जो डिपॉजिट्स हैं जो बैंक के अंदर आते थे या जो बैंक के अंदर थे सेविंग्स अकाउंट में, एफडी में, वो सारे ब्रेक होके बैंक से निकल के mutual funds की तरफ जा रहे हैं। पहले मर्सिडीज के सीईओ ने आई थिंक उन्होंने कहा था कि हमारा जो कंपटीशन है वो बाकी कार कंपनी के साथ नहीं एसआईपी के साथ हो चुका है, कि जो पैसे से लोग कार खरीदते थे वो पैसे अब लोग mutual fund में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो पहले कार कंपनीज ये रो रही थी और बीच में मैंने सुना कार सेल्स डाउन हुई तो लोग कह रहे हैं कि mutual fund में लोग पैसा डाल रहे हैं इसलिए कार नहीं खरीद रहे। तो पहले कार कंपनीज रो रही थी कि जो पैसे से लोग कार खरीदते थे वो लोग अब mutual fund में इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब बैंक्स यहाँ पे यही रो रही है कि जो बैंक के अंदर सेविंग्स और एफडी आती थी वो सब mutual funds में जा रही है। और बैंक वाले लोग कह भी रहे हैं कि बैंक के अंदर बहुत ज्यादा रेगुलेशन है, बैंक को लोन देने से पहले कुछ पैसा साइड में रखना पड़ता है, बहुत सारा जितना टाइट रेगुलेशन बैंक के लिए है उतना टाइट रेगुलेशन investment के लिए mutual funds के लिए नहीं है। इस कारण से बैंक की जगह mutual fund में पैसा जा रहा है। और यहाँ पे जो कोटक के सीईओ है आई थिंक नीलेश शाह, उन्होंने कहा कि इसका एक सॉल्यूशन ये है कि जो गवर्नमेंट है वो अपना जो पैसा आरबीआई के पास रखती है वो पैसा अगर कमर्शियल बैंक्स के पास रखने लगे तो बैंक को पैसों की जो ये दिक्कत हो रही है, लिक्विडिटी की दिक्कत हो रही है, वो दूर हो जाएगी, वो परेशानी नहीं रहेगी। ये सजेशन दिया और अच्छा सजेशन भी है।
यहाँ पे थोड़ी सी एक तरीके से आप अगर देखो तो गवर्नमेंट की तरफ से थोड़ी सी चूक तो जरूर है, क्योंकि एक तो एफडी के अंदर रिटर्न्स कम मिलते हैं, ऊपर से टैक्स बेनिफिट भी कुछ नहीं मिलता, टैक्स देना ही पड़ता है और कोई टैक्स स्लैब के अकॉर्डिंग ही देना है, बिल्कुल भी कोई भी छूट नहीं है। और mutual fund के अंदर तो रिटर्न्स भी ज़्यादा मिल रहे हैं, 1.25 लाख तक टैक्स छूट भी है और उसके बाद टैक्स भी देना है तो 12.5% ही देना है। तो एफडी के मुकाबले रिटर्न से लेकर टैक्स दोनों में ही जो mutual funds है वो ज़्यादा बेहतर है। तो क्यों इन्वेस्टर एफडी करके आ, पैसा को अपना मतलब कम रेट पे ग्रो करेगा या ऑलमोस्ट सेम ही रहता है, ग्रोथ कहाँ होती है। इसके अलावा mutual fund में भी रिस्क है और पांच लाख से ज्यादा अगर इन्वेस्ट करते हैं तो एफडी में भी रिस्क है। और mutual fund में एक तरीके से मेरी तरह देखो तो एफडी से कम ही रिस्क है, क्योंकि यहाँ पे करोड़ों रुपए भी इन्वेस्ट करते हैं तो डाइवर्सिफाई होके कम से कम भी तो 50-60 कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। और ऐसे में पास्ट में देखा गया है कि रिटर्न्स अच्छे बने हैं, रिस्क कम हुए हैं, लेकिन एफडी में हमने देखा है कि बैंक बंद होती है तो पैसे गए, कई सारे बैंक्स बंद हुए हैं, पैसे गए। तो ये सारी दिक्कत है, इस कारण से बैंक का पैसा मूव हो रहा है mutual fund की तरह। लेकिन ये भी फैक्ट है कि जब तक ये बुल रन चल रहा है तभी तक, जैसे ही एक दो साल का भी बियर ग्रिप होगा मार्केट के अंदर में, सारा पैसा वापस खिंच जाएगा। जो सेबी यहाँ पे एफएनओ को टाइट करने की बात कर रही है, डेरिवेटिव रूल्स रेगुलेशन को और ज्यादा टाइट करने की बात कर रही है, जिससे कि एंट्री बैरियर और बढ़ जाए और रिटेल निवेशक ट्रेडिंग ना कर सके, एफएनओ के अंदर नहीं जा सके। तो ये सब चीजें सेबी को इतनी मेहनत करने की जरूरत ही नहीं है इन माय ओपिनियन, क्योंकि जैसे ही मार्केट कंसोलिडेशन फेज में जाएगा या गिरावट के फेज में जाएगा, यहाँ पे जो एफएनओ वाले लोग हैं या फिर जो रिटेलर्स हैं जो बहुत इधर उधर कर रहे हैं, वो खुद निकल जाएंगे। वहां पे वही रिटेलर्स बचेंगे जो कि लॉन्ग टर्म ग्रोथ को देख के इन्वेस्ट किए हैं और समझ चुके हैं मार्केट को कि आए हैं तो इन्वेस्ट करके लंबे समय तक होल्ड करना हो। तो इतना करे बस बात खत्म, इससे ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। वैसे आप अपनी राय इन सारी चीजों के बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर देना, आप क्या सोचते हो।